Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? आज की इस वीडियो में मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी इस GOOD VIBES के rose hip serum का रिव्यू। इसका रिव्यू मैं पहले भी अपने चैनल पे कर चुकी हूँ, लेकिन ये न्यू packaging का रिव्यू मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। वो जो packaging थी वो old packaging थी, ये न्यू packaging का रिव्यू होगा आपके साथ। एक्चुअली क्या होता है ना कि जब प्रोडक्ट की packaging चेंज होती है तो बहुत से लोगों को ये कंफ्यूजन हो जाती है कि क्या ये वही प्रोडक्ट है, मीन सेम टू सेम ये वही प्रोडक्ट है या इसमें कुछ चेंजेस किए गए हैं, इसे और इम्प्रूव किया गया है। तो बहुत सारे जो क्वेश्चंस है ना वो हमारे मन में रहते हैं, इसलिए मैं आपके साथ ये न्यू packaging का रिव्यू शेयर कर रही हूँ। old packaging का रिव्यू मैं पहले कर चुकी हूँ, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में मैं लिंक दे दूंगी, आप उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। आज हम इस न्यू packaging के बारे में बात करेंगे, क्योंकि क्या है ना, अभी भी पर्पल पे अगर आप rose hip serum के बारे में सर्च करोगे ना तो आपको old packaging भी मिलेगी और न्यू packaging भी मिलेगी, दोनों ही अवेलेबल है। तो अगर दोनों ही अवेलेबल है तो इसका मतलब साफ साफ क्लियर हो जाता है कि कहीं ना कहीं जो न्यू packaging है उसमें कुछ चेंज किए गए हैं। नहीं तो मोस्टली क्या होता है, जब packaging चेंज होती है ना तो वो पुरानी वाली packaging को वहां से हटा देते हैं, रिमूव कर देते हैं। बट यहाँ पर क्या है, पर्पल पे इस टाइम दोनों ही अवेलेबल है, पुराना नया दोनों अवेलेबल है। आपको जो चाहिए दोनों में से आप कोई भी ले सकते हो। तो आपको कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं लेना चाहिए वो इस वीडियो में आपका क्लियर हो जाएगा, और इसमें क्या चेंजेस किए गए हैं वो भी क्लियर हो जाएगा। तो चलिए मैं पहले आपको ये packaging नजदीक से दिखाती हूँ, इसकी डिटेलिंग बताती हूँ और इनमें आपस में क्या डिफरेंस है वो भी मैं आपको बताती हूँ।
तो गाइज आप देख सकते हो ये है Good vibes का rose hip serum और ये इसकी न्यू packaging है और पैराबिन फ्री है, सल्फेट्स फ्री है। दो सौ पंद्रह रुपये इसका प्राइस है। दो साल की आपको इसकी शेल्फ लाइफ मिलती है और टेन एम एल की इसकी बॉटल है। और सेम टू सेम अगर old packaging की बात करूं तो उसका भी प्राइस दो सौ पंद्रह रुपये है, दो साल की उसकी शेल्फ लाइफ होती है, टेन एम एल की बॉटल होती है और उसी के साथ साथ वो भी पैराबिन फ्री और सल्फेट फ्री होता है। और देख लीजिए ये जो मैंने अभी हाथ में पकड़ी है ये है न्यू packaging जो न्यू चेंज हुई है, और जो मैंने स्क्रीनशॉट लगा रखा है वो है old packaging. ठीक है, तो दोनों में क्या डिफरेंस है वो मैं अभी आपको बताऊंगी। और बात करें कंसिस्टेंसी की तो थोड़ा सा इनकी कंसिस्टेंसी में फ़र्क है, इनके इंग्रेडिएंट्स में फ़र्क है। तो इंग्रेडिएंट्स में इनका क्या फ़र्क है, अगर बात करूँ old packaging की तो उसमें आपको सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट्स मिलते हैं। रोज़ हिप ऑयल तो है ही है, साथ ही साथ विटामिन ई, आलमंड ऑयल और सीसेम ऑयल होता है। बट अगर मैं बात करूँ न्यू packaging की तो उसमें आपको sesame oil, almond oil, vitamin E, jojoba oil, rose hip oil और उसके साथ साथ दो से तीन इंग्रेडिएंट्स और मिलते हैं। मतलब आपके जो है इंग्रेडिएंट्स बढ़ा दिए गए हैं न्यू packaging में और ऑयल की जो मात्रा है वो भी बढ़ा दी गई है। क्योंकि इस ऑयल की मात्रा बढ़ाने की वजह से हुआ क्या है कि ये जो न्यू वाला सीरम है ना, ये थोड़ा सा मुझे ऐसा लगा कि ये थोड़ा सा ऑयली हो गया है।
क्योंकि जो OLD packaging वाला सीरम था ना, वो मैं समर्स में बहुत अच्छे से यूज़ कर लेती थी। मुझे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता था कि मैंने कुछ हैवी अप्लाई कर रखा है, मुझे ऑयली नहीं लगता था। मेरी जो स्किन है वो कॉम्बिनेशन स्किन है, उसके अकॉर्डिंग ही मैं आपको अपना ओपिनियन दे रही हूँ इन दोनों सीरम्स को लेके। तो जो OLD packaging वाला सीरम था ना, वो मुझे ऑयली नहीं लगता था, बट ये वाला सीरम अप्लाई करने के बाद मुझे ना काफ़ी ऑयल महसूस होता है, काफ़ी ऑयली ऑयली सी स्किन लगती है। तो ओवरऑल अगर मैं बात करूँ कि ये जो न्यू packaging वाला सीरम है, मैं इसे समर्स में यूज़ नहीं कर पाऊँगी, ख़ास तौर पे डे टाइम पे तो बिल्कुल नहीं कर पाऊँगी। लेकिन अगर आपकी स्किन जो है ड्राई है तो आप कर सकते हो, बट ऑयली स्किन वाले, कॉम्बिनेशन स्किन वालों के लिए प्रॉब्लम हो सकती है। आपको इसे यूज़ कैसे करना होता है, आपको मॉर्निंग में, इवनिंग में अपना फेस वॉश करने के बाद टोनर अप्लाई करना है। देन उसके बाद आपको थ्री टू फोर ड्रॉप्स लेनी होती है और अपने फेस पे अच्छे से मसाज करके इसे ईजिली एब्जॉर्ब करना होता है। और आप देख सकते हो मैंने इसकी थ्री टू फोर ड्रॉप्स ली थी और आपको अगर नज़र आ रहा होगा तो देखिए काफ़ी ऑयल ऑयल सा मेरी स्किन पे मुझे महसूस हो रहा है और ये ईजिली एब्जॉर्ब भी नहीं होता है। और अगर मैं बात करूँ जो पुराना OLD packaging वाला सीरम था, उसे मैं समर्स में ईजिली यूज़ कर लेती थी, वो इतना ज़्यादा ऑयली नहीं था, बल्कि वो स्किन में बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब भी हो जाता था। तो अगर मैं बात करूँ तो यही थोड़ा सा इनका डिफरेंस है आपस में, क्योंकि जो न्यू वाला है उसमें ऑयल की मात्रा बढ़ा दी गई है, इंग्रेडिएंट्स बढ़ा दिए गए हैं, जिस वजह से मुझे लगता है वो थोड़ा सा हैवी हो गया है। बट अगर आपको जो भी सही लगता है अपने स्किन के अकॉर्डिंग आप चूज़ कर सकते हो, दोनों ही आपको बहुत अच्छा ग्लो प्रोवाइड कराते हैं।
होप आपको न्यू packaging और OLD packaging का आपस का डिफरेंस अच्छे से क्लियर हो गया होगा और इनमें क्या चेंजेस किए गए हैं वो भी अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। तो आप अपनी स्किन टेक्सचर के अकॉर्डिंग जो भी आपके स्किन को सूट करे आप उसे ऑर्डर कर सकते हो, क्योंकि Good vibes का जो rose hip serum है बहुत ही अच्छा सेलिंग प्रोडक्ट है पर्पल पे, तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। तो मैंने जो डिफरेंस है, अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप इसे ट्राई कर लो, अगर आपकी ऑयली कॉम्बिनेशन स्किन है तो आप उसे ट्राई कर लो। तो बस इतना सा डिफरेंस है, वो आपका क्लियर हो चुका होगा। वीडियो आपको पसंद आया हो, आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो thank you, thanks for watching.